अभी सिर्फ प्योरली एडजस्टमेंट पे बात करेंगे। क्या क्या कर लिया था सर हमने? डायरेक्ट इनडायरेक्ट एक्सपेंस देख लिया, एक फॉर्मेट देख लिया था कैसे करते हैं, और उससे रिलेटेड एक क्वेश्चंस भी देख लिया हमने, ठीक है। अब आगे हम चलते हैं सर एडजस्टमेंट के ऊपर। जो भी एडजस्टमेंट है, किताब मेरे हिसाब से जैसे भी बच्चे ले लेंगे तो उसके हिसाब से रहेगा। तो एडजस्टमेंट नंबर वन, सबसे पहले तो हम बात करेंगे सर एडजस्टमेंट क्या होता है, ये तो पता चले हमें। देखो होता क्या है, नॉर्मली हमारा अकाउंट्स का जो बेस करे ना, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जर्नल, और जर्नल के बाद हम बनाते हैं लेजर, और लेजर के बाद बनाते हैं हम ट्रायल बैलेंस। और जो ट्रायल बैलेंस होता है ना, ये हमारा अगर मैच नहीं होता तो यानी कहीं ना कहीं या तो जर्नल में मिस्टेक किया हुआ है या फिर लेजर में मिस्टेक किया हुआ है, यही प्रूफ करता है अगर मैच नहीं हुआ। अब यहाँ पे कुछ बातें अगर हम भूल गए या कुछ गलत कर दिया तो हमारा जब ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर हो जाता है तो इसकी मदद से, सिर्फ ट्रायल बैलेंस की हेल्प से हमें बनाना पड़ता है अपना trading account, अपना प्रॉफिट एंड लॉस और अपना एक बैलेंस शीट। किसकी मदद से बनाते हैं हम? Trial balance. अब देखो ट्रायल बैलेंस बनता है वो डबल एंट्री के हिसाब से बनता है, क्योंकि जर्नल में आपने दोनों साइड किया, जैसे cash account debit to capital, debit भी क्रेडिट भी, लेजर में भी दोनों भी टू और बाई लेके चलते हो, ट्रायल बैलेंस में दोनों। लेकिन अब ट्रायल बैलेंस के बाद अगर कोई चीजें रह जाती है तो उसको हम पॉइंट बना के लिख देते हैं, जैसे कि क्लोजिंग स्टॉक लिख दिया हमने, ठीक है, क्लोजिंग स्टॉक, या फिर जैसे हमने लिख दिया आउटस्टैंडिंग रेंट। तो जो चीजें रह जाती है वो बाहर लिखते हैं, तो इसकी तो डबल एंट्री हुई नहीं ना। इसलिए जितने भी एडजस्टमेंट होगा हमेशा उसका दो एंट्री होगा, एक डेबिट और एक क्रेडिट होगा, और वो देखना पड़ेगा कि कहाँ डेबिट होता है और कहाँ क्रेडिट। इसी को हम समझेंगे एडजस्टमेंट में। तो एडजस्टमेंट क्या होता है, जो ट्रायल बैलेंस के बाहर पॉइंट्स में कुछ पॉइंट्स हिंट गिवन होता है, इसको क्या बोलते हैं हम, एडजस्टमेंट। यानी आपको एग्जाम के अंदर ट्रायल बैलेंस पहले से बना बनाया मिलेगा और एडजस्टमेंट उसके नीचे मिलेगा। आपको ट्रायल बैलेंस की मदद से और इस एडजस्टमेंट दोनों की मदद से आपको बनाना है एक final account, ठीक है। तो एडजस्टमेंट नंबर वन से लेके कुछ जो भी एडजस्टमेंट है देखते जाते हैं। सबसे पहले एडजस्टमेंट नंबर वन हम देखते हैं, that is closing stock. Adjustment number one, closing stock. अब देखिए एडजस्टमेंट आपको कई बार ना, मैं एडजस्टमेंट बोल रहा हूं वन, लेकिन क्लोजिंग स्टॉक दो जगह देखने को मिल सकता है आपको। एक में भी पॉसिबल है कि आपको देखने को मिले ट्रायल बैलेंस में।
तो आप समझिएगा, अगर आपको ट्रायल बैलेंस के अंदर चीजें मिल रही है तो ऑलरेडी डबल एंट्री होके आई है वो, उसकी डबल एंट्री कभी भी नहीं होगी। जो भी आपको ट्रायल बैलेंस के अंदर मिलेगा उसका डबल एंट्री कभी नहीं होता, उसकी एक ही एंट्री होती है, और एडजस्टमेंट की हमेशा दो एंट्री। तो अगर आपको ट्रायल बैलेंस में मिलता है तो उसकी डबल एंट्री नहीं करेंगे, सिर्फ एक ही एंट्री करेंगे और वो चला जाएगा हमारा बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट में एसेट साइड कहाँ चला जाएगा हमारे बैलेंस शीट के एसेट साइड। दूसरी बात करते हैं ट्रायल बैलेंस के बाद, तो हमारा एडजस्टमेंट में हो सकता है। अगर एडजस्टमेंट की मैं बात करूं तो बताओ कहाँ होगा एडजस्टमेंट में, ट्रायल बैलेंस के बाहर, ठीक है। और ट्रायल जब एडजस्टमेंट में होगा तो ऑलवेज दो एंट्री करनी पड़ेगी आपको उसकी। सर दो एंट्री कहाँ, एक चला जाएगा trading account में और एक चला जाएगा बैलेंस शीट में। अगर trading account की हम बात करें तो trading account के किस साइड में जाएगा, दैट इज आपका क्रेडिट साइड, ठीक है, जिसे हम बाय साइड भी बोल देते हैं। और बैलेंस शीट के अंदर क्रेडिट डेबिट नहीं होता, बैलेंस शीट में एसेट्स और लाइबिलिटी होता है, दैट इज चला जाएगा आपका एसेट साइड। आपको कई जगह कंफ्यूज किया जाएगा, कैसे, कुछ नोट लिख लेते हैं। सर नोट क्या है, when closing stock market value, market value मतलब market price and cost price, जिसको हम बुक वैल्यू भी बोल देते हैं, बोथ आर गिवन। कई बार आपको दोनों प्राइसेस गिवन होते हैं, मार्केट वैल्यू भी और बुक वैल्यू भी, तो तब क्या करेंगे, तब जैसे एग्जांपल ले लेता हूं मैं यहाँ, जैसे मान लो मैंने क्लोजिंग स्टॉक का मार्केट प्राइस दे दिया, मार्केट प्राइस आपका है 2000 और मैंने लिख दिया आपको कॉस्ट प्राइस भी, कॉस्ट प्राइस लिख दिया मैंने 2500, तो आपका यहाँ पे आंसर जो होगा वो आंसर होगा 2000। दूसरा एग्जाम्पल देखो, जैसे मैंने मान लो एग्जांपल नंबर टू, मार्केट प्राइस मैंने लिख दिया पंद्रह सौ और कॉस्ट प्राइस जो लिखा मैंने वो लिख दिया तेरह सौ, तो आंसर जो होगा वो होगा तेरह सौ। मतलब समझा नहीं सर, आप यहाँ पे देखोगे कि आंसर जो दोनों में से कम है ना, यहाँ पे दो प्राइसेस थे तो मैंने किसको चूज किया रिकॉर्ड करने के लिए, दोनों में से जो कम था। यहाँ पे भी दो प्राइस था तो चूज किसको किया, दोनों में से। तो यहाँ पे ऐसा नहीं होता कि मार्केट प्राइस लेंगे या कॉस्ट प्राइस लेंगे, यहाँ पे लिया जाएगा ऑलवेज किसको लिया जाएगा, market price and cost price whichever is lower, जो दोनों में से कम है, बोथ गिवन। इसके आगे मैं कंटिन्यू कर रहा हूं, then we will be taken market price and cost price whichever is lower, जो दोनों में से कम होगा। आपको कैसे दे सकता है वो, जैसे मान लो आपके सामने ये ट्रायल बैलेंस बनाया, ठीक है, और बाहर लिख दिया इसने क्लोजिंग स्टॉक दो हज़ार और ब्रैकेट में लिख दिया कॉस्ट है इसका पंद्रह सौ रुपये। तो आपको ये तो पता है कि closing stock adjustment में ट्रेडिंग और बैलेंस शीट में लिखना है, लेकिन नाउ कंफ्यूजन क्या है सर, दो हज़ार लिखें या पंद्रह सौ लिखें। तो ऐसे सिचुएशन में क्या लोगे आप, पंद्रह सौ लोगे, विच एवर इज लोअर। ये कौन कहता है कि ऐसा करना चाहिए? तो ये हमारे ना जितने भी अकाउंट्स चलते हैं ना वो किसी न किसी रूल के ऊपर आधारित होते हैं, और अकाउंट्स के सारे के सारे रूल जो है ना वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में मेंशन होते हैं। तो ये ए एस टू कहता है ऐसा करने को, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू। आगे हम पढ़ेंगे भी, ए एस टू हमारे सिलेबस का पार्ट है। ए एस टू कहता है हमारे काम को इस तरीके के करने के लिए, ठीक है ना। तो ये क्या था सर हमारा, ये था हमारा क्लोजिंग स्टॉक।